जै बजरंग बली की दोस्तों उमीद है कि आप सबके ऊपर भगवान हनुमान का आशिरवाद होगा आज फिर मैं आप सबके सामने एक नए उपाए नए टोटके के साथ हाजिर हूँ नमस्कार दोस्तों आज हम आपके लिए बहुती जवर्दस वीडियो लेकर आये हैं तुल्सी का एक पत्ता रग दे इस जगह होगा सभी परेशानियों का अंत जो व्यक्ति रभीवा शंकरांति ग्रहन को छोड़कर तुल्सी को जल जड़ाता है या तुल्सी के मंदिर या त सब्देव करप बनी रहती है जीवन के सभी सुकों की प्रापति होती है उसके पाप नस्ठ हो जाते हैं पुर्खों को स्वर्ग में स्थान मिलता है संतान संस्कारी आग्या-कारी होती है उसे घर में सभी कष्टों से और बढ़नी रहती और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को दवाना ना भूले मेरे सभी वीडियो का लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा इससे आपको नेटिव नोटिफिकेशन प्र आप आए गए इन नाम को जो भी जाब करता है उसको कभी भी किसी प्रकार की परिशानी का सामना नहीं करना पड़ता इसके साथ ही अगर आप सुभी के समय तुल्षी को जल चढ़ाते हैं और तुल्षी का ध्यान कर लेते हैं तो जीवन में आपके सभी परिशानियों का होती है सभी प्रकार के बहुत एक्षुप आपको मिलते हैं और उस व्यक्ति पर धनसंबदा भी अपार बनी रहती है शाम के समय तुलसी के पास एक दीपक जला जेते हैं तो दीपक जलाने के साथ आपको दीपक में आपको तेल डालना है और अगर आपकी सर्दा है तो आप में घी भी डाल सकते हैं घी डाल करके उसे जला देने के बाद आपको तुलसी की प्रक्रमा करनी चाहिए ऐसे व्यक्ति पर भगवान विश्णु और मालक्ष्मी की असीम किरपा बनी रहती है उसके घर परिवार में प्रेम संयोग बना रहता है और धनकी कोई कमी नहीं होती ह है तो आपको यह उपाय अवश्य करना है और इस उपाय को करने के बाद आप देखेंगे कि आपको कितना इफेक्ट मिलता है वैसे तो हमारे या किसी के भी घर में तुलसी का पौदा होता ही है जसको हम गमले में लगाते हैं इसके साथ ही अगर आप एक गमले में एक कि लगाते हैं इन दोने पौदे को आप अपने घर में लगा देते हैं तो इन दोनों से होती बूसी का पौदा कर देता है तहलों से लुकुंति हैं तो ढूसी का अपने लोगों गर में देख़र हो होगा उंथन आप सास्हां और झेषित ku 유 bundle' उद्धर कर अनि लिगा लेक अर्पित नहीं कर सकते हैं तो आप शिर्फ सुद्धल अर्पित कर देना ताहिए आप इतने से ही कारे से आप ब्रह्मा विश्णु और महेश की इन तीनों की संयुक्त और हम व यहां भगवान विश्णु निवास करते हैं यह तो हम सब जानते ही हैं अगर अगर हम भगवान विश्णु को प्रसंद कर लेते हैं तो मादा लक्षमी अपने या КGAN भात मजigkeit के बारे में घथक करूब मिए अगर तुल्सी की जड़ों की बारे में बात की जाए दोस्तों तो वहां पर भ्रम्मा का निवास माना जाता है। तुल्सी की जड़ों में बगवान प्रम्मा का वुपास होने के कारण अगर आप इन उपाय को करते हैं तो आपको अचूप फाइदे देखने को मिलेंगे। और इसके बाद हम बात करते हैं उनके बारे में तुल्सी के पत्तों के बारे में। दोस्तों हर प्रकार की पूजा पाठ में तुल्सी के पत्तों का विशेश महत्व होता है। इसलिए जब भी आप पूजा पाठ करें तो आप कुछ तुल्सी के पत्ते तोड़ करके बगवान को भोग लगाया करें। इस प्रकार की पूजा पाट से आपको दंदानने की प्राप्ति होती है, क्योंकि दोस्तों तुल्सी के पत्ते बोजन को सुद्ध और पवित्र बनाते हैं, दोस्तों आपने देखा होगा जब भी कभी ग्रहन पड़ता है, और अगर आपके घर में कुछ बचा हुआ खाना हो दोस्तों प्रभाव वहाँ पर नहीं होते हैं, जैसे ग्रेंड पड़ता है, तो ग्रेंड का जो दोस्तों प्रभाव होता है, वह दूर हो जाता है, इसलिए किसी भी सूर्य ग्रेंड या चंद्र ग्रेंड के समय, बोजन में तुल्सी के पत्ते डाल देते हैं, जिससे वह पवित्र नहीं होता है और सुध बना रहता है जैसे हम किसी भी प्रकार के कोई भी साइड इफेक्ट से प्रवावित नहीं होते हैं सास्त्रों की बात की जाए तो हमारे धर्म सास्त्रों के अनुसार इंसान की मिर्ट्यू के बाद या मिर्ट्यू के वक्त मुख में तुल्सी के पत्ते डालते हैं ऐसी माननेता है अगर मरे हुए इनसान के मुख में तुल्शी के पत्ते डाले जाए तो उसे व्यक्ति को चाहे वो मिर्थक है, चाहे वो मर चुका है उसको मोक्स की प्राप्ति होती है। इसलिए आपने देखा होगा हमारे धर्म सास्त्रों के अनुसार जब किसी व्यक्ति की मृत्यू होती है तो उसके मुख में तुलसी के पत्ते डाले जाते हैं। आपको लगता है कि आपके लाक प्रयास के बाद भी आपके ब्यापार में उनती नहीं हो रही है आपने बहुत कोशिच कर रखी है पर आपको सबलता नहीं मिलती है तो आपको यह उपाय अवश्य करना चाहिए और यह उपाय आपको सिर्फ गुरुवार के दिन करना है आप उपाय को जब भी गुरुवार को करते हैं आपको अपने व्यापार में उनती को लेकर और किसी प्रकार की प्रेशानी को लेकर प्रेशान नहीं होना पड़ता है या फिर जोग संबंदी प्रेशानी को लेकर आप प्रेशान है तो आप गुरुवार के दिन चुने हुए दिन तो आप किसी भी गुरुवार को श्यामा तुल्सी जिसको काली तुल्सी भी कहते हैं उसके चारो और खर्पतवार को किसी भी पीले वर्स्तर में बांध कर अपने व्यापार थल में किसी भी जगह रखते हैं तो ऐसा करने से आपके व्यापार में गतीर प्रगति होती है और तो मिल सकती है लेकिन दोस्तों कि तुल्शी का पौदा सबसे पवित्र माना जाता है हमारे हिंदु धर्म आदी में इसका पूरी तरह से उल्लेगनिय वरणन मिलता है तो आप इसकी पवित्रता पर संदे किये बिना आप जान सकते हैं कि इसके आज पास की घास यानि कि में बांदगा रखते हैं तो इससे आपके व्यापार में उन्नती होती है और आपके सभी परिशानिया जो कि लंबे समय चलिया रही थी वह सब दूर हो जाती है यह बहुत आसान और अच्छो कुपाय है आपको क्या करना है जितने भी लोग आते हैं जो भी हमसे पूछते ह करने है इस इस अ्यूपाय के बारे में हम आपको आज बताना चाहते हैं कि यह बहुत कि Oh laugh Act appear डिन बींक फिर कि भी कर सकते हैं जब भी रभिवार को नक्षत्र हो उस दिन तुल्सी की जड़ में जल चड़ाते वक्त ओम तुल्षिये नमे इस मंतर का जाब करें और जल चड़ाते वक्त आपको जल के अंदर थोड़ा सा गंगा जल डाल लेना है और दोस्तो अगर आपको तुल्सी को जल च कुझा करने हैं दोस्तों हमारे हिंदू सास्त्रों में दुलहन को साफ साथ लक्षमी का रूप कहा गया है इसलिए यदि आप इस उपाय को करते हैं तो आपके घर में और आपके उपर माता लक्षमी की किरपा सदय बनी रहती है उसके बाद तुलसी के आसपास मौझूद खर करके अपने किसी व्यापारस तल पर या पर आप अपने घर में रख सकते हैं किसी जगह पर जो पवित्र हो या फिर जहां पर आप अपना कीमती सामान रखते हैं कारे में सपलता की संभावना आपके इस उपाय से ही बढ़ जाएगी दोस्तों और आधिकारिक मामलों में भ कोई मामला फसा हुआ है तो वह भी आपका दूर हो जाएगा और दोस्तों यदि आपके व्यक्ति आपके जो घर में संतान है वह व्यक्ति अगर कोई आपकी बात नहीं मानता है आपकी बात नहीं सुनता है वह जिद्धी है चोटे बच्चे हैं वह जिद्धी हो चुके हैं दोस्तों ऐसा होने से आपके संतान भी आपके कहें निसान चलती है यानि कि आपका आदर सम्मान करने लगती है कुल मिलाकर कहा जाए दोस्तों तो इस उपाय से आपके घर में सभी प्रकार के परिशानियां जो होती हैं उससे सभी दूर हो जाती हैं दोस्तों आपको अपने घर में तुल्सी का पौदा पूरु दिसा में रखना चाहिए यदि आप किसी ओर दिसा में तुल्सी का पौदा रखते हैं तो आपको इसके पूरे प्रभाव देखने को नहीं मिलते हैं तुल्सी के पौदे को हमेशा पूरु दिसा की ओर रखना चाहिए अगर आपके घर मे तुल्सी का पौदा पुरुदिशाम में नहीं रखा हुआ है तो आपको इस उपाय को करने से एक दू दिन पहले ही इस पौदे को पुरुदिशाम में रख दे इसके बाद पुरुदिशाम में रखे हुए तुल्सी के पौदे को तीन पत्ते रविवार को छोड़ कर किसी भी दिन ले सकते हैं इसके बात क्या करना है तुलसी के पत्ते लगाता आपको उस व्यक्ति को खिलाने है उस बच्चे को खिलाने है अपनी संतान को खिलाना है जो आपकी बात नहीं मानता है आप कुछी समय बात देखोगे संतान के वैवार में सुधार आने लगा है यह भी एक अलग उपाय है दोस्तों जो हमने पहले बताय था वह भी था वह थोड़ा कठिन था लेकिन यह उपाय बहुत ही आसान है आप देखेंगे कि इस उपाय से आपके संतान के वैवार में में तुरूप से योगे वर की प्राप्ति हो जाएगी यदि वह पूजन करती है तो और जल्दी विवा के योग बनने लगेंगे तुल्सी का पौदे के पास रखने से घर के सदस्यों में आपसी प्रेम और सामजस्य से बना रहता है अगर आप किसी नए घर में प्रवेश नहीं होती है तो दोस्तो आज की वीडियो में के वली इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगे या आपको इसे को जानकारी मिली हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले और कमेंट बॉक्स में लिखें जय बजरंग बली दोस्तों आपको वीडियो अ